नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ gionee max pro mobile में आप यहाँ पे Home Screen style कैसे चेंज कर सकते हैं। तो Home Screen की setting करने के लिए आपको यहाँ पे कहीं पे भी खाली जो स्क्रीन है यहाँ पे आपको ऐसे टच करके रखना है और ये जो होम सेटिंग है आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन होता है नोटिफिकेशन डॉट का। तो ये जो रेड कलर का डॉट मिलता है ना आपको आइकन के ऊपर, तो इस टाइप का नोटिफिकेशन डॉट आता है। तो यहाँ पे अगर इसको बंद करना है तो यहाँ से आप इसको ऑफ़ कर सकते हैं। जैसे गैलरी का करना है, मैसेज का करना है तो यहाँ से आप ऑफ़ कर सकते हैं। और यहाँ पे लॉक स्क्रीन मैसेज का ऑप्शन आ जाता है। जैसे लॉक स्क्रीन पे जो नोटिफिकेशन आता है वो आपका अलर्ट और साइलेंट दोनों आता है, या फिर अलर्ट नोटिफिकेशन आना चाहिए सिर्फ, या फिर आपका डोंट शो नोटिफिकेशन, मतलब नोटिफिकेशन शो नहीं करना चाहिए। तो ये आप अपने हिसाब से देख लेंगे कौन सा आपको क्लिक करना है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे बारी आ जाती है सजेस्ट एक्शन एंड रिप्लाई। आपको ऑप्शन आता है ना एक रिप्लाई का, अगर वो लगाना चाहते हैं एप्लीकेशन के नीचे तो ठीक है, अदरवाइज़ इसको ऑफ़ कर सकते हैं। तो मैं लगा दूँगी यहाँ पे। और यहाँ पे नोटिफिकेशन डॉट आता है जो रेड कलर का, वो यहाँ से बंद हो जाता है। चालू करना है तो चालू कर सकते हैं इस टाइप से। तो इसको आपको बंद, मैं बंद कर दूंगी। और यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड की बारी आ जाती है। नोटिफिकेशन साउंड चेंज करना है तो ठीक है, अदरवाइज़ इसको छोड़ देंगे। इसके बाद बैक कर देंगे। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है ऐड आइकन और टू Home Screen, मतलब जो एप्लीकेशन आप यहाँ पे डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से, वो एक तो आपके नोटिफिकेशन ड्रॉर में भी आ जाता है जब नीचे से स्क्रॉल करते हैं उसमें, और एक आपका यहाँ पे सॉरी ऐप ड्रॉर होता है, वो नीचे से स्क्रॉल करते हैं तो ऐप ड्रॉर में भी आ जाता है और आपके Home Screen पे भी आ जाता है। तो अगर आपको Home Screen पे भी ऐड करना है तो ठीक है, अदरवाइज़ इसको ऑफ़ कर देंगे। और यहाँ पे शो गूगल ऐप, तो यहाँ पे गूगल ऐप यहाँ पे लेफ़्ट स्वाइप करते हैं ना, तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी न्यूज़ वगैरह देखने को मिलती है, न्यूज़ फीड वगैरह मैं आपको दिखा देती हूँ। इस टाइप से स्वाइप करते हैं तो ये इस टाइप की जो सेटिंग है, ये वाली गूगल न्यूज़ वाली, ये आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। इसको आप बंद कर देंगे तो यहाँ पे अब आपको मैं दिखा देती हूँ। इस टाइप से आप स्क्रॉल करेंगे तब आप देख सकते हैं यहाँ पे गूगल न्यूज़ आपका बंद हो गया है। तो आपको चले जाना दोबारा उसी सेटिंग पे, और यहाँ पे आपको होम स्क्रीन रोटेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपका जो Home Screen है वो रोटेट हो जाता है, ऐसे करोगे ऐसे, ऐसे करोगे ऐसे हो जाता है। तो यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और होम स्क्रीन लूप यहाँ पे आप रहने देंगे। और यहाँ पे आप पुल डाउन एक्शन पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन शो करना चाहिए या फिर ओपन सर्च होना चाहिए। जैसे कि यहाँ से नीचे ऐसे स्क्रॉल करते हैं तो आपके नोटिफिकेशंस आते हैं।
तो नोटिफिकेशन वाला रहने देना है। अगर आप चाहते हैं सर्च वाला आए ऐसे करके, तो यहाँ पे ओपन सर्च पे क्लिक कर लेंगे तो सर्च वाला आएगा। अगर आप चाहते हैं कुछ भी ना आए तो यहाँ पे डू नॉट नथिंग पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद कैंसिल कर देना है। इसके बाद डायनामिक आइकन का ऑप्शन आ जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप डायनामिक आइकन इस तरह से ऑन कर लेंगे और इसके बाद बैक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको Home Screen style का ऑप्शन आ जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपका सिंगल लेयर होना चाहिए फिर डुअल लेयर। तो डुअल लेयर ये होता है कि जैसे कि आपका Home Screen पे भी होता है और नीचे से स्क्रॉल करते हैं ऐप ड्रॉर, तो वहाँ पे भी आपकी एप्लीकेशन शो करती है। अगर सिंगल रखना चाहते हैं तो सिंगल आ जाएगा, एक ही जगह सारा चीज़। और इसके बाद कैंसिल कर देंगे। और यहाँ पे आइकन का शेप आप चेंज कर सकते हैं। अभी मैंने टीयर ड्रॉप लगा रखा है। अगर यहाँ पे आपको यूज़ सिस्टम डिफ़ॉल्ट करना है तो ये राउंड राउंड शेप में आ जाएगा। और यहाँ से आइकन स्टाइल के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, आप जाके देख लेंगे। तो यहाँ पे आप जो शेप देना चाहते हैं अपने आइकन्स को वहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद कैंसिल कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको फोल्डर आइकन स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ऑटो रखेंगे या एनुअल रखेंगे या फिर ग्रिड। तो यहाँ पे आप देख लेंगे किस टाइप का रखना है। तो मैं इसको ऑटो रहने दूँगी। और यहाँ पे आपका डेस्कटॉप ग्रिड कैसा होना चाहिए, यहाँ पे मतलब पाँच पाँच आइकन ऐसे और पाँच आइकन ऐसे होने चाहिए या फिर चार आइकन ऐसे पाँच आइकन ऐसे होने चाहिए। तो ये थोड़े खुले खुले हो जाते हैं अगर आप चार चार कर देते हैं और पाँच पाँच कर देते हैं तो ये थोड़े पास पास दिखते हैं आपको आइकन। तो मैंने चार चार कर दिया है, इसके बाद कैंसिल कर दूँगी। अभी आप यहाँ देख सकते हैं कि ये चार चार हो गए हैं, एक दो तीन चार, इसी टाइप के यहाँ पे भी चार ही रो होंगी। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लेंगे Home Screen की। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।